आज गोड मॉर्निक माई डियर स्टिडेंट जैसा कि बटा हम लोग फिनॉल और इथर चैप्टर पढ़ रहे ते जिसमें से पार्ट यह हम लोगों ने स्टडी कर लिया था जिसमें हम लोगों के बारे मचेश पढ़ लिया था ठीक है उसकी प्रेशन मैथेड़ और केमिकल वापड़ीज ठीक है अब हम पढ़ रहते हैं केमिकल वापड़ीज और फिनॉल ओके फिनॉल जो है क्या होता है इसदी की नेचर इस सारे चीज़े प्रूफ है मैंने तुमको कल दी थी आज हम थोड़ा सा केमिकल के थुरू देखेंगे जो फिनॉल होता है वो किस तरह के रियक्शन दे रहा है वो सब यह देखते हैं ठीक है बटा तो सबसे पहले हम लोग सकते हैं इस्टरिफिकेशन कि इस्टरिफिकेशन ओफ फिनॉल ठीक है तो क्या वाता है वाटा फिनॉल को लें गया फिनॉल तो आप जानते ही हो यह वाता है और यहां पर कोई एसे लेड़ो सी एस्टरिसी डबल ओएच ठीक है अब क्या वाता है वाटा अब यहां से ऊच यहां पर यहां से गया कि अच है वाटा है कि कि अच्छ कि आखा चाहसे लिप्लोड़ अगर तो यह क्या हो बता है यह एक आजाए यहां से यह अच्छ यह निकल जाए यहां पर एस्टिक मेडियाम रहेगा है तिक है तो क्या बन जाएगा O C double bond O CS3 क्या बनेगा बटा H2O तिक है न इसको बोलते हैं फिनाईल एसिटेट क्या बोलेगा बटा फिनाईल एसिटेट फिनाईल पर भी प्रोपर्टिक्स हो रही है Dusa Point Dusa Point reaction with Anhydride अके बता Anhydride से reaction कर आओ Penolkay Anhydride Coimilis अके बता CS3, CO O CS3, C4 तो देखो हो वाटा हमें यहां से डिल ले सकते हो यहां से झोड़ सकते न ृटी के न राने हो यह वी है माइनस होगा यह क्या होगा प्लस यह माइनस प्लस और क्या हो प्लस मरी कर देगा इस वाज है oxygen के उपर यह hydrogen प्लस में जो जाएगा वो यहां पर टैक हो जाएगा पर में लाकर किसे इस तरीके से होगा रेक्शन बटा इसमें भी बही बना क्या पिनाइल एसिटेट ओ और और सी एस त्री कि दबर लो अच जैसे टेक एसिट बना बटा है कि यह बना और तीसरा जो है बटा उसको बोलते हैं क्या सेम प्रेक्शन होती है बट उसको बोलते हैं एसाइलेशन एसाइलेशन ओफ फिनॉल क्या बटा एसाइलेशन ओफ फिनॉल तीसरा जो है जाएगा बटा हो क्या है एसाइलेशन ओफ फिनॉल इसमें क्या गड़ाते है फिनॉल की रियक्शन एसेटिल क्लॉराइट से पराते हैं बटा सी अस्त्री सी ओ सी अल एसेटिल क्लॉराइट है और यहां बेडियम लेते हैं बटा पीरीडिन बेसिक होती है अब तुम सोचो यह माइनस हो प्लस हो बटा यह लग हो जाएगा यहां से यहां पे क्या होगा यह यह जाए लगतर नेगे तो यह बद बस नेगेटिव होगा तो यह फिर सिय आटाई करेगा कहां पर और यहां पर क्या जाएगा और यहां पर क्या जाएगा और सी डपल पॉंड प्लस है अब इस एस एल को न्यूट्राइज यह क्या है अब यह नीट्रलाइज हो जाएगा इस से बेस के तरह यह तुम को क्या में जाएगा कि नाइल इस टेट इस तुम रोग सोचते दाना इस तरी सी डफलो एनने इसको बोलते सोडियम एसीटेट बात तो ही लिखी एसीटेट यह पुरा फैनाल गुरुप लगाए कि दुखर बटा फिनॉर में दो थाइप के इलक्टोफिक्स सब्टिटीशन होते हैं कौन-कौन से एक तो हैलोजनेशन होता है और दूसरा होता है नाइट्रेशन है चाहिन घम एकरिक्स दिखाएंगे तो देखो क्या होता है जो पहले सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक भीप्रिशन होगा है होगा कि होगा अब जने शंबत फिनॉर्स बित अब टतर पिनॉर्स किन और लिक्ट अब ब्रोमीन इन टू थाइप फिस्ट वन क्या होगा वाटा इन प्रॉस्ट वन प्रॉस्ट वन क्या होगा वाटा सी एस टू और सी एच सी एल थी किके ना को अप्सेंस ओफ ठी यह अपर ऐच को विजिए नहीं लिए गए क्योंकि विकॉस क्या होता वाटा विकॉस यह क्यों नहीं लिया गए यह लग्टो फिलिक यह क्यों नहीं लिए गया विकॉस्ट पीनाल में गुट टैकर नहींぐ ट्रॉइंग ग्रोट है ठीक है ना जिसी दें यहां पर यहां पर यह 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 तरी यह नहीं दिये जा रहे है यह यहां पर क्या रादे बटा हमने अगर क्या ले लिया अगर हमने एक स्टू लिया और रोमीन के साथ रिक्षन करा रहे हैं तो क्या बनेगा और फैरा ब्रोमो फिनॉल इस यहां बनेगा यहां बनेगा प्लस यहां पर यहां बनेगा अलिएक क्या फिर में ने इंदर करें यहां पर प्लसिदध ली यहां प्लसिद आहां भट रिक्लिएञ यहां पर कुछ नहीं धी अग्तारिय फिर जलिप्र की से प्रूपी शेटेशन कर आ रहो है यहां भी बन जाएगा बटा प्रिनौल तो बनेगा हुआ प्लस ब्रोमीन और फो फेरा यह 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 क्या बनेगा टू फोर को मा फोर को मा शिक्स ट्राइब ब्रोमो लगा कि यह वाइट टीपीटी आता है कि वाइट टीपीटी है तो यह जो है यह याद रखना है यह दोनों याद रखना कि अगर स्यस्टू की प्रजास पर कराएंगे तो क्यों और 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 बनता है अगर इसमें प्रजास में या इनकी आप से कराते हैं तो बोमीन यह करेंगा वाइट प्रफोर्ड कॉमाज शिक्स ट्राइब्रोमो फिनॉल बन जाता ठीक है यह था यह तो यह दो तरीके का होगा एक परजास आप सेटू एंड अपसंस ओडों तो क्या अब रहेंगा टूफोर शिक्स ट्राइब्रोमो फिनोल यह चीज होती है कि यह यूज की जाती है पता लगाने के लिए कि बेंडी रिंग पे ओएच ग्रूफ है कि नहीं है मतलब यह फिनोल है कि नहीं कोई और्गेनिक कंपाइब को अन्नों दे दिया जागा लैब में तो आपको ब्रोमीन वाटर से रिक्षन करा दो और उसको वाइट पीपिटी बन जाए तो समझ जाओ उसके अंदर उसे अरोमेटिक रिंग के अंदर फिनोल है तो इस्टिंग्व कर सकते हो पर फिर आम नाइट्रेशन देखते हैं जो जोटर नाइट्रेसन में क्या होगा नाइट्रेशन होगी दो तरीके से why the नाइट्रेशन आप नाइट्रेशन ओफ पिनॉल इसमें भी दो तरीके सी होगी एक में क्या होगा पार्टे पार्टे ठीके ना एक में होगा बटा डाइड्यूट एच एन और थी से एक्षन होगी ठीके ना यहां तो लग दो चले तो यह और्थो एंड पैरा नाइट्रो और्थो एंड पैरा नाइट्रो फिनॉल बनेगा यह और्थो और बन गया पैरा वाला यह बन जाए ठीक ना यह मेजर बनता है यह माइनर बनता है मेजर क्यों बनता क्योंकि इसमें क्या होती बटा इंट्रा मॉलीकुलर हाइड़न बॉनिंग होती है इसमें क्या होता बटा इसमें इंटर मॉलीकुलर है हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है इंटर मारी इंटर मॉलीकुलर मतलब एक ही मॉलीकुल के अंदर हो जाएगी ठीक है ना यह होगा लेस वोलेट आई यह होगा मोर वोलेट आई और यह क्या होगा अगर आपने पार्ट बी में अगर आपने क्या पिया देखो बटा यह चीज़ समझ में आगी कि नहीं देखो यह मैं इसलिए नहीं बता रहा है कि यह मैं तुमको बता चुका हूं आइड़न बॉनिंग केमिल बॉनिंग में ठीक है ना तरो ती से देख अगर अगर यह लाप रहे देता हो ठीक है यह यह से आपने लिया और तो नाइटो फिनॉल ठीक है और तो नाइटो फिनॉल क्या वाता है यह यह नाइटोजन कि यह इसके विद्व को फट्रण बॉनिंग आ रहे कि नहीं है अगर्ण बॉनिंग क्या होई यह यह इंटर मॉलिकुलर अगर्ण बॉनिंग ठीक है यह तो अपने में ही क्या है अपने से बांड बना रहा बड दूसरे और तो नहीं बना रहा तो इसली क्या हो जाएगा देक हो जाएगा दूसरा देसे मालों की दूसरा भी तो होगा बूई अब यहां पर यह इन दोनों के बीच कुई पांड नहीं है तो इनको घीट करोगा तो इसमें क्या हो जाता है यह कि यह इसली पे बोलटाइल हो जागा यह इसली क्या हो जागा बटा वलेटाइल हो जागा भड़ वहाँ पर और नेखो क्या हो जागा यह इए और तो और तो नाइस्टरो फिनो भार है कि प्रस्क्रीव मेंने देखो किया है कि मेटा वाले में क्या है मैटा वाले में क्या है कि यह और जाब टूसरा है तो दूसरा दूसरा जो आएगा वह यहां पर आएगा यह पिनॉल आगा यह नाइक्टो तो देखो गटा इस तरीके से यह दूसरे से करें करें है रिजल बॉनी के तुरस इस उसको आप इसको ब्रेक कर पाना क्या होगा थोड़ा सा हर्ड होगा ये के इसको ऐसे में मालइकोब इसको यहां को क्य Hey इप कम हो जाएगी ना बेक नहीं कर पहाएं मतलब आप नहीं कर पाUD ना इसको ब्लिक क्लेशने में ऑने ख louutKO प्राइ। आपने और आपने किस से करा दिया है अगर आपने क्या करा दिया पार्ट पी में अगर आपने क्या करा दिया आप में अगर आपने कंसंट्रेटेड किस से करा दिया तो बिटा बन जाता है तो बनेगा प्लस ट्राइड नाइट्रो बनेगा मतलब 2,4,6 ट्राइड नाइट्रो फिनॉल इसको बोलते हैं प्रिक्ट्रिक एसिड जो क्या होता है एक्स्प्लोसिव होता है ओके बास समझ गए तो अगर आपने पार्ट एक डायूट किया तो क्या अगर आपने क्या